हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बजट मोबाइल्स। एक मोबाइल है रेडमी की तरफ से, रेडमी का Note 8, जो आपको मिलता है ऑनलाइन दस हज़ार में। दूसरी तरफ है Infinix का S5। ये मोबाइल आपको ऑनलाइन मिल जाएगा सिर्फ नौ हज़ार में। तो इन दोनों मोबाइल्स में एक हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं आपको इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको इन दोनों मोबाइल्स में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। तो अगर आप एक मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं नौ हज़ार में Infinix के S5 के साथ आपको क्या-क्या मिलता है। तो सबसे पहले रखा हुआ मिलता है मोबाइल। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है कि स्क्रीन गार्ड, रखे हुए मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, एक सिम इजेक्टर टूल, एक मिलता है कवर जिसकी क्वालिटी आपको नॉर्मल मिलती है। इसके बाद आपको रखी हुई मिलती है एक डेटा केबल। इस डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी दोनों अच्छी हैं, लेकिन इसके अंदर कमी यह है इसके अंदर आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट नहीं मिलता। ये एक टाइप सी केबल नहीं है। आखिर में रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर के अंदर चार्जर, सिंपल सा दस वाट का। इस मोबाइल के बॉक्स के अंदर आपको एक फास्ट चार्जर नहीं मिलता, क्योंकि इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी नहीं दिया गया। तो आप मार्केट से भी खरीद के एक फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल नहीं कर सकते। बाकी चार्जर की क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी है। तो ये सारा सामान आपको मिलता है नौ हज़ार में Infinix के S5 के साथ। चलिए देखते हैं अगर आप एक हज़ार रुपये और ज़्यादा खर्च करते हैं तो Redmi के Note 8 के साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं Note 8 को, इसमें सबसे पहले रखा हुआ मिलता है ये मिनी बॉक्स, जिसमें पीछे की तरफ लगा हुआ मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, एक मिलता है कवर। कवर की क्वालिटी इसकी भी काफ़ी अच्छी है। इस मोबाइल के बॉक्स में आपको स्क्रीन गार्ड नहीं मिलता। इसके बाद रखा हुआ मिलता है मोबाइल, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखी हुई मिलती है एक टाइप सी केबल। तो इस मोबाइल के अंदर आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट मिलता है, जो Infinix के अंदर नहीं दिया गया। आखिर में रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर के अंदर चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अब अच्छी चीज़ यह है दोस्तों, इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है और एक फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है, आपको अलग से खरीदने की जरूरत नहीं है। तो ये सारा सामान आपको मिलता है दस हज़ार में Redmi के Note 8 के साथ। अब देखा जाए तो कीमत में एक हज़ार का फर्क है, लेकिन Redmi के Note 8 के अंदर आपको फास्ट चार्जर भी दिया गया है, टाइप सी केबल का भी सपोर्ट मिलता है। तो इस चीज़ में Redmi Note 8 ज़्यादा अच्छा है, रेट के हिसाब से इस मोबाइल के साथ आपको ज़्यादा अच्छा सामान मिलता है। चलिए बात कर लेते हैं अब डिज़ाइन के बारे में। तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन मिलता है। Infinix के अंदर आप देख सकते हैं बैक पैनल पर आपको लाइनिंग देखने को मिलती है, जो काफ़ी अच्छी लगती है, काफ़ी शाइनी लुक है इस मोबाइल का। वहीं दूसरी तरफ Redmi के Note 8 में आपको ग्लास लुक दिया गया है, इसमें आपको गोरिल्ला ग्लास भी लगा हुआ मिलता है। तो स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको Infinix में देखने को मिलती है, लेकिन Redmi के Note 8 में नहीं मिलती। डिज़ाइन की क्वालिटी में Note 8 ज़्यादा अच्छा है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, किस मोबाइल का डिज़ाइन आपको ज़्यादा अच्छा लगा ये चीज़ आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। बात करें कैमरे के बारे में तो Note 8 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा है 8 मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है 13 मेगापिक्सल का। वहीं दूसरी तरफ Infinix के S5 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है 16 मेगापिक्सल का, दूसरा 5 मेगापिक्सल।
का, तीसरा दो मेगापिक्सल का और एक दिया गया है आपको लो लाइट सेंसर। बाकी दोस्तों इसमें आपको फ्रंट कैमरा मिलता है बत्तीस मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इन दोनों मोबाइल्स में आपको रेडमी के Note 8 के अंदर ज़्यादा अच्छी मिलती है। कैमरे में Redmi Note 8 ज़्यादा अच्छा है। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो Note 8 के अंदर आपको डिस्प्ले साइज दिया गया है 6.3 इंचेस का और Infinix के S5 में आपको डिस्प्ले मिलती है 6.6 इंचेस की। डिस्प्ले साइज के अंदर आपको इन्फिनिक्स और भी ज़्यादा अच्छा मिलता है रेडमी के Note 8 से, लेकिन डिस्प्ले की जो क्वालिटी है उसके अंदर आपको फ़र्क देखने को मिलता है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। लेकिन उससे पहले बात करें यूज़र इंटरफेस के बारे में तो दोस्तों यूज़र इंटरफेस इन दोनों मोबाइल्स में आपको कुछ इस तरीके से दिया गया है। रेडमी के Note 8 में आपको होम स्क्रीन पे ही सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। आप राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं और इन्फिनिक्स में आपको नीचे की तरफ ही शॉर्टकट की दी गई है, जिससे आप अपनी सारी एप्लीकेशंस एक्सेस कर सकते हैं। इन्फिनिक्स के अंदर आपको ऐप ड्रॉअर मिलता है। तो कुछ इस तरीके से आपको यूजर इंटरफेस दिया गया है इन दोनों मोबाइल्स का। दोस्तों ये आपकी पर्सनल चॉइस है, चलाने में आपको कौन सा मोबाइल देखने में ज़्यादा अच्छा लगता है। मुझे पर्सनली Redmi Note 8 ज़्यादा अच्छा लगा। बाकी दोस्तों करीब से मैं आपको इन दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले दिखा देता हूं। अब एक बहुत बड़ा फर्क ये है, रेडमी के Note 8 में आपको वही नॉच वाली डिस्प्ले मिलती है, आपको बीच में नॉच दी गई है, लेकिन इन्फिनिक्स के S5 में आपको लेफ्ट साइड पर पंच होल कैमरा दिया गया है, जो कि एक बहुत बढ़िया फीचर है इस मोबाइल का। दोस्तों इस बजट में आपको किसी भी मोबाइल के अंदर पंच होल कैमरा नहीं मिलता, जो कि इन्फिनिक्स के S5 के अंदर मिलता है। मुझे पर्सनली जो डिज़ाइन पसंद है मोबाइल का, वो इन्फिनिक्स के S5 के पंच होल कैमरे का ही पसंद है। नॉच वाली डिस्प्ले से मुझे ज़्यादा अच्छी लगती है पंच होल डिस्प्ले, लेकिन कलर्स के अंदर आपको Redmi Note 8 की डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी दी गई है। डिस्प्ले साइज में, डिस्प्ले के डिज़ाइन में इन्फिनिक्स अच्छा है, डिस्प्ले के कलर्स में रेडमी का Note 8। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे दी गई है। अच्छी चीज़ यह है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों में खूबी है। नीचे की तरफ दोनों मोबाइल्स में आपको charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे तो ऊपर की तरफ आपको मिलते हैं वॉल्यूम के बटन्स, उसी की ठीक नीचे पावर के बटन्स। रेडमी के Note 8 में आपको ऊपर की तरफ I R blaster भी मिलता है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। तो टीवी वगैरह आप रेडमी के Note 8 से चला सकते हैं। दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। रेडमी के Note 8 में आपको चौंसठ जी बी में से दी गई है अड़तालीस जी बी के आसपास मेमोरी फ्री, लेकिन इन्फिनिक्स के अंदर आपको मिलती है चौंसठ जी बी में से साढ़े तिरपन जी बी के आसपास। तो तकरीबन आपको साढ़े पाँच जी बी ज़्यादा मिलती है इन्फिनिक्स के S5 में रेडमी के Note 8 से। इस चीज़ में इन्फिनिक्स ज़्यादा अच्छा है और इसकी कीमत भी एक हज़ार रुपये कम है। इसके अलावा दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉइड पाई। ये खूबी आपको दोनों ही मोबाइल्स के अंदर मिलती है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको बैटरी दी गई है चार हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये दोनों अच्छे हैं। बात करें प्रोसेसर के बारे में तो S5 के अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का पी ट्वेंटी टू प्रोसेसर और रेडमी के Note 8 में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का सिक्स सिक्सटी फाइव प्रोसेसर। प्रोसेसर आपको ज़्यादा बढ़िया मिलता है रेडमी के Note 8 के अंदर। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं तो इन्फिनिक्स के अंदर आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको गेम वगैरह खेलने के लिए ही मोबाइल लेना है तो इन दोनों मोबाइल्स में आपके लिए रेडमी का Note 8 ज़्यादा अच्छा रहेगा। प्रोसेसर में Redmi Note 8 ज़्यादा अच्छा है। तो ये सारी खूबियाँ और कमियाँ आपको मिलती हैं इन दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं अब सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं।
तो दोस्तों सबसे पहले तो मैटर ये करता है कि आपको किसके ऊपर ज़्यादा भरोसा है, रेडमी पे या फिर इन्फिनिक्स पे। इसके बाद आपकी मेन ज़रूरत की जो चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि कुछ खूबी आपको इन्फिनिक्स के अंदर अच्छी मिलती हैं, कुछ चीज़ें रेडमी के Note 8 में। तो देखिए अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले, आपको डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी चाहिए तो, तो आप रेडमी का Note 8 लीजिएगा। इस मोबाइल की डिस्प्ले के कलर ज़्यादा अच्छे हैं। लेकिन अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, आपको नॉच वाली डिस्प्ले पसंद नहीं है जो कि एक बहुत कॉमन डिस्प्ले है, तो आप इन्फिनिक्स लीजिएगा। इस मोबाइल के अंदर आपको डिस्प्ले का डिज़ाइन बहुत बढ़िया दिया गया है। बाकी दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, आपको कैमरा अच्छा चाहिए तो, तो आप रेडमी का Note 8 लीजिएगा। इस मोबाइल का कैमरा ज़्यादा अच्छा है। और अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, तो डिज़ाइन देखने में वैसे तो दोनों ही मोबाइल्स के काफ़ी अच्छे हैं। वैसे ही आपकी पर्सनल चॉइस है आपको किस मोबाइल का डिज़ाइन देखने में ज़्यादा, लेकिन डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो Redmi Note 8 की ज़्यादा अच्छी है। तो अच्छे डिज़ाइन के लिए भी आप रेडमी का Note 8 लीजिएगा। बाकी अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर, आप एक हैवी यूज़र हैं तो Redmi Note 8 आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए रैम और इंटरनल स्टोरेज मैटर करती है तो आपको ज़्यादा मिलती है इन्फिनिक्स के अंदर और इसकी कीमत भी एक हज़ार रुपये कम है। बैटरी दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको चार हज़ार एम एच की दी गई है। एक दिन का बैटरी बैकअप दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको आराम से मिल जाता है, लेकिन इन्फिनिक्स की एक हज़ार रुपये कीमत कम है तो इस वजह से इस चीज़ में भी आपको ज़्यादा अच्छा मिलता है इन्फिनिक्स का S5। तो दोस्तों तीन खूबियाँ रेडमी के Note 8 में है और तीन खूबियाँ इन्फिनिक्स के अंदर। रेडमी के Note 8 में एक तो इसका कैमरा, दूसरा इस मोबाइल का डिज़ाइन, तीसरा इस मोबाइल का प्रोसेसर। वहीं दूसरी तरफ इन्फिनिक्स के अंदर आपको एक तो उस मोबाइल के डिस्प्ले का डिज़ाइन बहुत बढ़िया मिलता है, पंच होल कैमरा, जो कि इस रेट में आपको किसी भी मोबाइल के अंदर नहीं मिलता। इस मोबाइल की ये पहली खूबी है। दूसरा इस मोबाइल के अंदर आपको बैटरी चार हज़ार एम एच की मिलती है और इसकी कीमत भी एक हज़ार रुपये कम है। तीसरा इसकी स्टोरेज जो आपको ज़्यादा दी गई है रेडमी के Note 8 से एक हज़ार रुपये कम में ही। तो ये सारी खूबियाँ आपको इन दोनों मोबाइल्स में मिलती हैं। अब आप मुझे बताइएगा आपकी ज़रूरत के हिसाब से आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा पसंद आया। मुझे पर्सनली इन दोनों मोबाइल्स में रेडमी का Note 8 अच्छा लगा, आप मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो ये लाल कलर का बटन है इसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ ये घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नई अनबॉक्सिंग और कंपैरिजन की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।